Hello student, कैसे हैं आप, I hope आप साभी अच्छ होंगे प्यारे बच्चो, आज हम करेंगे class 4 के English के lesson number 7 को इस lesson का नाम है बच्चो, the face and the duck तो इससे पहने हम इस lesson को अच्छे से समझ चुके हैं अब हम बच्चो इस वीडियो में इस lesson की exercise वा कोशी answers को देखेंगे तो बिल्कुल भी देना आप करते हुए बच्चो चलते हैं इस lesson की exercise की ओर बच्चो इस lesson की जो first exercise है, वो है listen and repeat तो यहाँ पर हमें एक sentence दिया है, इसे आपको सुनना है और जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ, वैसे आपको repeat करना है जैसे यह दिया है, see cells, see cells on the see saw तो यहाँ पर इसका means है, see cells, तो यह cells means है बेचना, ठिक है और यहाँ पर है see cells, इस see cells का means है, यहाँ पर sunk या फिर seep on the see saw, see saw का means होता है, समुधु का किनारा, ठिक तो वह रहे संक या seep को समुधु के किनारे पर बेचती है इस sentence का ये मतलब है ठीक एक बड़ी और मैं आपको पढ़के बता देता हूँ sea cells, sea cells on the sea sore अब बच्छो जो next exercise है वो है read and learn पढ़ो और सीखो तो यहाँ पर हमें कुछ words दिये है उनका जो pronunciation है वो same है लेकि उनका जो meaning है वो different different होगा तो यहाँ पर देख लेते हैं ये भी sign है और ये भी sign है तो इस sign का means होता है घूट घूट और ये sip का means होता है पानी का जहाज या फिर समुदुर का जहाज या फिर जलियान भी बोल सकती है जले आने, यह जो cell है, इस cell का mean's होता है, बेचना, और यह जो cell है इस cell का mean's होता है, सीप या संक, यहाँ पर मैं संक लिख रहा हूं, लिकिन सीप भी होता है इसपा mean's, एक यह जो C है, इस C का mean's होता है समुद्र, यहां पर मैं लिख देता हूँ समुद्र, ठीक यह जो C है, इस C का मीनस होता है वहा, तो यह स्त्रियों के लिए वहा का उपयोग होता है, ठीक स्त्री लिंक के लिए इस वहा का उपयोग होता है नै बच्चों, यह जो SOR है S-O-R-E-S-O-R इसका means होता है पीड़ा दायक, या फिर पीड़ा देने वाला, दर्द पहुचाने वाला, ठीक, यह जो सोर है, इसका means होता है किनारा, ठीक, किनारा, इस तरीकी से हमने देखा बच्चो, यह जो words थे, सुनने में एक जैसे थे, लेकिन का जो spelling और mean है, वो different different है, ठीक, अब कुछ letters दिये हैं, जो कि sequence में नहीं है, उसका कोई word नहीं बनता, तो हमें उन letters को sequence में जमा कर, एक word बनाना है, जैसे कि यह जो, इन्होंने कुछ letters दिये थे, इन letters से इन्होंने यह word बना दिये, swim, ठीक, इसी तरीके से यह, जो first वाला है, इन्हें भी हम जमा कर, एक word बना द बना देते हैं यह जाएगा ल, a, u, g, h, लॉफ ठीक इसका वर्ड बना देते हैं यह जाएगा यह जाएगा सो, s, a, w, s, o, और यह जाएगा शीव, s, a, w, e, p, शीव, तो यहाँ पर दिखा हमने यहाँ पर पच्छो जो लेटर्स थे वो सिक्वेंस में नहीं थे और उन ले exercise है, वो है, choose the words from the circle beginning with s, and s, sound and write them in the given space, तो यहाँ पर दुछो दिख रहे हैं, हमें एक circle दिख रहे हैं, उसमें कुछ words लिखे हुए हैं, कुछ words हैं, जो s से start हो रहे हैं, और कुछ words s से start हो रहे हैं, तो जो word s से start हो रहे हैं, उन्हें हमें यहाँ पर लिखना है, ठीक है, in fill ups में fill करना है, ठीक, और जो s, s से start हो रहे हैं, उन्हें यहाँ पर लिखना है, तो दिख लेते हैं, यह c, s, h से start हो रहे हैं, तो यहाँ पर लिखना है, ठीक, next है cell, तो यह s से start हो रहे हैं, तो यहाँ पर आजागा, s, e, double l, cell, ठीक, ship, s, h से start हो रहे हैं, तो यहाँ पर से स्टाट हो रहा है तो यहां पर लिख देंगे से स्टाट हो रहा है तो यहां पर लिख देंगे से स्टाट हो रहा है तो यहां पर लिख देंगे से स्टाट हो रहा है तो यहां पर लिख देंगे से स्टाट हो रहा है तो यहां पर लिख देंगे से स्टाट हो रहा है तो यह से दुबारा नहीं लिखेंगे ठीक इस तरीक से यह एक्सराइज भी कंप्लीट अब चुब वर्ड पावर की जो सी नंबर वाली एक्सराइज है वह है पॉइंट आप अपॉजट दिये हुए है उन वर्ड के हमें अपॉजट धूनकर और लिखना है ठीक तो जैसे कि एक एक पर लिखा हुआ है तो यहां पर लिख देते हैं हम इसमॉल और यहां जाएगा बिग अब जो बाकी के अपॉजट वर्ड है मैं यहां पर लिख देता हूं इस जगा पर ठीक न्यू मिन्स होता है नया तो इसका अपॉजट हो जाएगा ओल्ड ठीक यह आप लिखेंगे न् ठीक नेक्स्ट है क्लोज क्लोज मिन्स होता है बंद इसका अपॉजट हो जाएगा ओपन ठीक यह आजएगा क्लोज और यह अपॉजट आजएगा ओपन ठीक नेक्स्ट है थिन थिन का अपॉजट हो जाएगा फैट थिन मिन्स होता है पतला फैट मिन्स मोटर ठीक यह आज और ये टेक ओफ, ठिक, नेक्स्ट है डे, डेका हो जाएगा नाइट, डे, और ये नाइट, टेक ओफ हो गया, फैट हो गया, तो इस तरीके से बच्छो सभी अपोजिट हमने लिख दिया है, इन अपोजिट वर्ड्स को आप याद भी कर लीजेगा, ठिक, अब बच्छो जो दी नमबर वाली एक्सेसाइज है, वो है, राइट ओल दा एसेज वर्ड्स इन दा फिस, तो यहाँ पर एक फिस दी है, तो उसमें हमें एसेज से जो स्टार्ड वर्ड होते हैं, वो फिस के अंदर लिखना है, ठिक, इसी तरीके से एंड सी के वर्ड्स इन दा डग, और जो सी के पर लास्ट वर्ड्स के सी के आता है, उन्हें यहाँ पर एक डग दी है, उन्हें यहाँ पर लिखना है, तो देख लेते हैं, यह देखिए, सिब, तो सिब एसेज से स्टार्ड होता है, तो यह फिस में आ जाएगा, ठिक, एसेज, आईपी, शिब, ठिक, नेक्स्ट है लिख, ठिक, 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 में आएगा तो मैं यहां पर लिख दिरा हूं black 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 sheep sh start हो रहा है तो यह duck में आ जागा sheep sh e p sheep shell तो sh start हो रहा है तो यह भी fist में आएगा तो यहां पर लिख दिरा हूं sheep shell sorry इस तरीके से बच्छों fist वाले word हमने इधर लिख दिये जो ss से start हो रहे थे और duck वाले word हमने यहां पर लिख दिये जो ck पर end हो रहे थे सभी words को आप देखेंगे ck पर end हो रहा है ठीक इस तरीके से यह exercise भी हो जाती है अब बच्छों जो next exercise है वो है comprehensive तो इसमें यह वाला यह exercise complete this answer तो यहां पर हमसे कुछ questions किये रहे हैं उनके answer हमें complete करना है feel up की रूप में answer देना है ठीक तो question को समझ लेते हैं what was Sachin doing Sachin क्या कर रहा था तो बच्छो Sachin जो sea sore था वहाँ पर बैठा हुआ था ठीक है तो यहां पर लेकिए Sachin was sitting on the sea sore ठीक समुद्र की किनारे पर बैठा हुआ था ठीक इस तरीक से यह first answer हमने दे दिया आप next question को देख लेते हैं बच्छो जो second number का question है वो है what was the fish doing जो fish थी मच्छी थी वो क्या कर रही थी तो बच्छो मच्छी थी वो अपने जो उसकी साती मच्छी थी यानि उसकी friend थी उसके साथ में तेर रही थी तो यहां पर आएगा the fish was swimming swimming with her friends मच्छी थी वो अपनी साती मच्छी थी के साथ में धैर रही थी ठीक next question में 3rd number का वो है what did the fish do after seesaw i versus check in to make a fore entrepreneur को उसने सचन को सचन को वहां पर देखा तो सचन को वहां पर देखा था तो बच्छो जो मच्छी थी उसने अपने दोस्तों को वहाँ से दूर जाने के लिए उसने बोला कि यहाँ से दूर चलते हैं नहीं तो सचिन है वह हमें पकड़ लेगा और खा जाएगा ठीक तो इसकान से हम लेकिंगे दा फिस्स टोल्ड हर तो मचली ने अपने दोस्तों से कहा तो हर फ्रेंड्स फ्रेंड्स तो कीप अपे मनला यहाँ से दूर चलते हैं अपने दोस्तों को यहाँ से दूर जाने के लिए गाता है ठीक जिस जगा सचिन था फोर्थ है वाइड़ दा फिस्स टू सो तो फिस्स ने ऐसा क्यों किया है ठीक तो यहाँ पर आएगा यान हम. अपने दोस्तों की जान बचाना चाहती थी इसलिग उस्ने ऐसा किया था वो जो संच था सचिन के लिए ठीक तो fifth है what did the fish hang on the hook तो सचिन ने जो मचली थी उसने सचिन के होग पर क्या टांग दिया था तो हमें पता है बच्चो सचिन के होग पर जो मचली थी उसने king cell टांग दिया था यानि एक बड़ा सा संक लेकर उसके होग पर टांग दिया था जिससे कि सचिन को लगे कि कोई बड़ी मचली फस गई है तो यहाँ पर लेकिन के the fish the fish hang a king king cell ठीक तो cell आएगा यहाँ पर king cell on the hook तो मचली ने सचिन के होग पर एक बड़ी सा संक टांग दिया था अब बच्चो जो कंपेंजन की जो बी नंबर वाली exercise है वो है write t for true and f for false statements तो यहाँ पर हमें कुछ statements दिये हैं अगर वो true है statement यानि सही है तो वहाँ पर हम true के लिए t लिखेंगे यानि फूरा true ना लिखते हुगे सिर्फ t लिख दिंगे उनके आगे ठीक और अगर वो false है यानि गल्थ है तो वहाँ पर हम false ना लिखते हुगे f लिखेंगे ठीक है तो यहाँ पर first statement है बच्चो Sachin wanted to catch a fish Sachin मचली पकरना चाता था तो बिल्कु सही बात है वहाँ पर Sachin मचली पकरने के लिए आया था वो मचली पकरना चाता था तो यह true है तो यहाँ पर हम e लिख दिंगे ठीक next है second number का statement he got a big fish on the hook Sachin ने एक बड़ी मचली पकरी अपने hook में तो ऐसा नहीं है Sachin के hook में बड़ी मचली नहीं एक बड़ा संख फसा हुआ था तो यह statement गल्थ है तो यहाँ पर false के लिए हम f लिख दिंगे ठीक third जो statement है वो है Sachin had a king cell on his hook Sachin के hook में एक बड़ा संख फसा हुआ था तो सही बात है Sachin के hook में एक बड़ा संख फसा हुआ तो यह true है ठीक true के लिए हम T लिख दिंगे fourth है our duck wanted to be the fifth friend जो बतक थी वो मचली की दोस बनना चाती थी तो सही बात है जो बतक की वो मचली की दोस बनना चाती थी तो यह true है ठीक fifth है Sachin was fishing in a river Sachin एक नदी में fishing यहीं मचली पकड़ रहा था तो यह false है बच्चो वो समुद्र में मचली पकड़ रहा था ना कि नदी में थीक तो यहाँ पर हम false लिख देंगे यानि F आ जाएगा sixth है the fish was clever जो मचली थी वो बहुत जादा चतुरती बुद्धी मान थी clever का means क्यों होता है बुद्धी मान तो मचली बहुत जादा चतुरती बुद्धी मान थी उसने अपनी चत्राई से ही अपनी और अपने friends की जो life थी वो save कर रही थी तो यह true है तो यहाँ पर हम true lifting है यह true हो जाएगा इस तरीके से यह exercise भी होती है अब चलते है बच्चो next exercise अब बच्चो जो next exercise है वो है let's do चलो कर दे है तो यहाँ पर दिया है how many small fish are there inside the big fish तो यहाँ पर एक बड़ी मचली दी है उसके अंदर कुछ चोटी-चोटी मचलिया दी है तो यह बूच रहे के इस बड़ी मचली के अंदर और जो छोटी मचली है उनमें color करना है तो यह color वाला पार्ट आप कर लीजेगा ठीक 10 हमें लिखना है answer में तो 10 मैं लिख देता हूँ यहाँ पर हमें 10 लिखना है तो यह बूल रहे big fish कितनी है तो बड़ी मचली है ठीक और small fish कितनी है इसके अंदर तो 10 है बच्चो अगर total करें तो बाहर वाली तो यह 1 और है तो यह 11 लेकिन उसने हम से अंदर वाली पुछी है तो यह 10 है तो यहाँ पर हम लिख देते हैं 10 तो यहाँ पर हम लिख देंगे 10 T A and 10 तो बच्चो इसी question के answer के साथ हमारी यह वीडियो complete होती है I think यह वीडियो आपको पसंद आई होगी यदि वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में